स्टापलस की सीरिल एक ब्रह्म सर्वगुन संपन के व्यूवर्स इस बात को लेकर काफी नाराज हैं कि मेकर्स ने पूजा शर्मा जिसी स्ट्रॉंग और पावरफुल कारक्टर को एक ही जटके में एक अबला नादी बना दिया है जिससे रोने के अलावा कुछ आता ही नहीं लेकिन हो सकता है कि आने वाले एपिसोड में व्यूवर्स को पूरानी पूजा की एक जलक मिल जाएगी अब जब उस पर चोरी का इलजाम लगा है जी हाँ, रानी फिर से एक गंदी चाल चलती है जिसके वज़े से पूजा को चोर माना जाता है सुमन पूजा को खूब खरी-खूटी सुनाती है और उस पर उन्हें फिर से बर्बात करने का आरोव लगाती है पूजा के लाख कहने पर भी कोई उसका विश्वास नहीं करता और तो और अनुरादा पूजा को थपड़ भी मारती है सुमन जब कबीर को पूजा के खिलाव भढ़काने की कोशिश करती है तो कबीर उन्हें सिर्फ ये कहता है जो पैसे चोरी हुए हैं वो उसे वापस लेकर आएगा तो क्या कबीर भी यही मानता है कि पूजा ने पैसे चुराएं? वेल नहीं कबीर पूजा से जब मिलता है तो उसके आंसु पोच कर उसे कहता है कि वो पूजा पर ट्रस्ट करता है चाहे कुछ भी कहें लो यह सुनकर पूजा चौक चाती है वो पूजा को सब के सामने अपने आपको बाद-बाद पर जस्टिफाई करने के लिए डाटता है कबीर के कहने पर पूजा उसका साथ देती है चोरी की गई पैसो को रिकवर करके उसका नाम क्लियर करने के लिए और असली कल्परिट को पकडने के लिए क्या कबीर और पूजा राने तक पहुच पाएंगे वेल यह तो हुई शो की बात लेकिन टेलेविजिन दुनिया के लेटिस्ट अपडेट्स, न्यूज और गॉसिप्स के लिए हमारे चानल को ज़रू सब्सक्राइब करें